AZ Screen Recorder.
नमस्ते recording club, मैं Rc संदीप हाजिर हूँ आज the story of recording club part 247 लेकर के। और आज करियर डे, युवा दिवस, स्वामी विवेकानंद जी की जयंती और 12 January 2024 और डे वही फ्राइडे, शुक्रवार। तो चौथे कन्वेंशन की कहानियाँ सुनाते सुनाते फ्लो फ्लो में कुछ घटनाएँ ऐसी हैं जो सुना नहीं पाया, या यूँ कहें कि उन घटनाओं की चर्चा नहीं कर पाया। और पता नहीं अगर थोड़ी बहुत चर्चा की हो तो मुझे याद नहीं। अगर आप दोबारा सुन रहे हो तो बताइएगा। हुआ ये कि मुझे याद है किसी एक कहानी में मैंने कहा था कि कुछ जगह बिना कोई ख़ास वजह के मैं सिर्फ इसलिए गया ताकि मुझे ये पता चल सके कि अभी recording club को लोग कितना जानते हैं, कितना समझते हैं, या उसके बारे में कितनी चर्चा करते हैं। और वैसे भी पता नहीं किस्मत में क्या था कि 2019 जो है वो काफ़ी घूमने फिरने का रहा मेरे लिए। जैसा कि मैंने पहले बताया था, न्यू ईयर पे 2019 में मैं गुजरात में था, the statue of unity, और उसके बाद आबू कन्वेंशन तो हुआ ही, फिर आबू जाना हुआ। इस बीच में दो जगह और जाने का अवसर मिला मुझे। एक तो मैंने जिक्र किया था, चर्चा की थी श्री विमल कुमार डेंगला सर की, जो नैब, नैब माउंट आबू के कर्ता धर्ता हैं। National association for the blind का स्कूल चलता है माउंट आबू में, उसके कर्ता धर्ता हैं। अब होता क्या है कि देश का जो आबादी की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में लगभग 2005 से एक क्रिकेट प्रतियोगिता होती है और एक समय में वो प्रतियोगिता बड़ी प्रतिष्ठित प्रतियोगिता हुआ करती थी। उसका बहुत चर्चा था। अब मैं इस प्रतियोगिता का जिक्र क्यों कर रहा हूं, दरअसल यही कहानी है। पहली बार जब 2005 में ये प्रतियोगिता आयोजित की गई राष्ट्रीय स्तर पर, तब मैं जमशेदपुर टाटा नगर क्रिकेट खेलने गया हुआ था। राजस्थान की टीम की तरफ से नेशनल कप खेलने गया हुआ था। ACBI उस समय हुआ करती थी, ए सी बी आई उसका हुआ करता था। आजकल वो बदल करके सी ए बी आई हो गई है। तो उस समय ए सी बी आई हुआ करती थी और जॉर्ज इब्राहिम सर, मेरे ख्याल में बहुत लोग उनसे परिचित होंगे, उस समय इसको जॉर्ज इब्राहिम सर रन किया करते थे ए सी बी आई को, और बाद में यही ए सी बी आई वर्तमान का सी ए बी आई बन गया। वो भी आप सुन चुके हैं। मैं मिस्टर जॉन डेविड के साथ एक प्रोग्राम कर चुका हूँ मन की आँखों से, जो लोग, जिन लोगों ने सुना है उनको पता होगा। तो 2005 में जब पहली बार ये प्रतियोगिता हुई तो मैं जमशेदपुर में, यानी मैं इस प्रतियोगिता का हिस्सा नहीं बन पाया और राजस्थान से हमारी एक और टीम गई थी। उसके बाद 2006 में फिर ये टीम गई, यानी ये टूर्नामेंट हुआ। उन दिनों मुझे पाकिस्तान जाना था क्रिकेट खेलने, तो मैं इस बार भी नहीं जा पाया। कुल मिलाकर के <coughs> सॉरी, लगातार दो साल ऐसा हुआ 2005 और 2006 में कि कोई ना कोई कारण रहा और मैं नहीं जा पाया। 2007 में ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर था तो एग्ज़ाम्स की वजह से, 2008 में बीएड के लेसन्स थे इस वजह से, और 2009 से तो फिर जॉब की चिंताएँ और पता नहीं क्या क्या बहुत सारी अलग अलग तरह की समस्याएँ। उसके बाद फिर कुल मिलाकर के जॉब में लग गए और इसलिए नहीं जा पाए। और 2019 आ गया 2005 से।
मुझे इस प्रतियोगिता में जाने का अवसर नहीं मिला 2018 तक। लेकिन श्रीमान विमल कुमार डेंगला सर की बदौलत 2018 में उन्होंने मुझे मेरे ख्याल में नवंबर दिसंबर के आसपास कहा कि ऐसे ऐसे अच्छा ये तो हमें मालूम था कि लेटर उन्हीं के पास आता है, क्योंकि वो भी मूल रूप से यूपी के हैं, कानपुर के पास के। और ये प्रतियोगिता का जो लेटर है राजस्थान में उन्हीं की संस्था के पास आता है और वही टीम बना करके भेजते थे। तो फिर मुझे लगा ये तो बहुत सुनहरा अवसर है, तो उनके माध्यम से राजस्थान की टीम को लीड करते हुए, यानी राजस्थान टीम की कप्तानी करने का भी मौका मिला और पहली बार इस प्रतियोगिता में जाने का अवसर मिला। वो वो एक अलग कहानी है कि यहाँ पर सफलता कुछ खास मिली नहीं हमारी टीम को, लेकिन मेरा उद्देश्य था इस प्रतियोगिता में जाना। और दूसरा उद्देश्य जो मैंने शुरू में कहा, इस बहाने ये देखना, ये पता लगाना कि भाई उत्तर भारत के इस सबसे बड़े <coughs> राज्य में, और वैसे भी बहुत बड़े राज्य में, दरअसल जहाँ पर जाहिर है जब आबादी ज़्यादा है तो ब्लाइंड लोगों की भी आबादी ज़्यादा होगी, तो ऐसे में वहाँ पर क्या चर्चा है recording club की, कितनी चर्चा है। मेरा अपना ये उद्देश्य था, सीधी सी बात है, अपना वही है, मारो कहीं लगे वहीं। और ऐसे ही करते करते आज ये छोटा सा व्हाट्सएप ग्रुप इस मुकाम तक पहुंचा है। ये बहुत बड़ा, मतलब एक तरह से अपना सीक्रेट बता रहा हूँ मैं। तो इस प्रतियोगिता के बारे में थोड़ा सा और बताऊं, जो बीएसपी है, बहुजन समाजवादी पार्टी, उसके महासचिव हुआ करते थे सतीश मिश्र, वो इसको करवाया करते थे। कुल मिलाकर के ये प्रचार में था कि मायावती जी की तरफ से ये प्रतियोगिता आयोजित करवाई जाती है। और 2007 से 2012 तक जब तक मायावती की सरकार रही <clears throat> UP में, तो बड़ी भव्य रूप से ये प्रतियोगिता होती थी। हालांकि उनकी सरकार गिरने के बाद फिर उसकी भव्यता कम हुई और अब तो धीरे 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 वो शायद ज़्यादा चर्चाओं में भी नहीं है। इस बार तो पता नहीं हुई भी है कि नहीं। 2019 में अंतिम बार ये प्रतियोगिता मेरे ख्याल में हुई थी, फिर 2020 में तो कोविड आ गया, तो शायद बड़े पैमाने पर हो नहीं पाई, और हुई भी हो तो मुझे जानकारी नहीं है। तो श्रीमान विमल कुमार डेंगला सर के माध्यम से इस प्रतियोगिता में जाने का अवसर मिला 2019 में, और आठ टीमें इसमें आती हैं। लखनऊ में सतीश मिश्र का ही एक इंस्टीट्यूट है शायद टीएसएम उसका नाम है, वहाँ पर इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। उन्हीं के कॉलेज में रुकने की व्यवस्था थी और नो डाउट आयोजन अपने आप में अच्छा ही होता है। और जो एक कई सालों से मन में एक जो इच्छा थी वो 2019 में जाकर के जनवरी के एंड में पूरी हुई। अब जब मैं लखनऊ गया तो जाहिर है लखनऊ में डॉक्टर शकुंतला मिश्रा यूनिवर्सिटी में भी जाने का अवसर मिला, वहाँ पर कुछ लोगों से मिलने का भी अवसर मिला और कुल मिलाकर के ये समझ में आया कि भाई अभी तो दो चार लोग ठीक है जानते हैं समझते हैं, लेकिन वो स्थिति नहीं है कि ज़्यादातर लोग चर्चा करते हों या ज़्यादातर लोग इस वजह से पहचानते हो। हालांकि जो लोग पहचानते थे वो इसी वजह से पहचानते थे। जो भी गिने चुने लोग मिले दो चार पाँच दस, ये तय था कि वो, वो मुझे सिर्फ recording club की बदौलत पहचान पाए। तो वो देख करके तो खुशी हुई, लेकिन जो एक ज़्यादा लोगों के आ, आ, पास इसकी चर्चा होनी चाहिए वैसी स्थिति वहाँ पर महसूस हुई नहीं उस समय। मतलब ये साफ साफ समझ में आ गया कि अभी आपने कुछ भी नहीं किया है या अभी आप जो मंसूबे पाल रहे हैं वो पालने बेकार हैं।
Zero. Page 49.62 G available. 1051. Out of list. Home button.
लेकिन आ, कम से कम अगर जो बात हम जानना चाहते हैं उसकी उतनी जानकारी भी अगर मिल जाए कि वास्तव में चाहे मतलब ये संगठन किस स्थिति में है, तो मेरे को लगता है कि आपको फीडबैक तो मिल ही गया ना, आपका उद्देश्य तो पूरा हो ही गया। वो बात एक अलग है कि आपने काम किया या नहीं किया, वो एक अलग कहानी है, लेकिन इतना तो समझ में आ गया कि अभी आपको कुछ करना है। और वैसे भी इंसान को कभी संतुष्ट तो होना ही नहीं चाहिए, लगातार लगे रहना चाहिए, जुटे रहना चाहिए, मेहनत करते रहना चाहिए। तो वही है, उस समय इस प्रतियोगिता से ये बात साफ-साफ समझ में आ गई कि भाई नौ दिन चले अढ़ाई कोस, कहावत है ना, नाइन डेज वंडर, तो वही वाली बात। अच्छा, अब एक बात की चर्चा कर दूं मैं, आ, बहुत सम्मान के साथ, आदर के साथ, आदरणीय सविता भाभी जी ने जो आदेश दिया था कि भाई कहानी वीडियो की शक्ल में आनी चाहिए, तो मेरी आ, मतलब <laughs> मेरी कमज़ोरी कहें या मेरा आलस कहें, जो भी कहें, वीडियो बनाने के लिए एक प्रॉपर जगह पे बैठना होता है और प्रॉपर सेटअप करना होता है और सही तरीके से कहानी को रिकॉर्ड करना होता है, हाव भाव का भी ध्यान रखना होता है। तो इस मामले में थोड़ा सा मैं अभी कमज़ोर हूँ, या यूँ कहिए कि मुझे लगता है कि टाइम ज़्यादा ख़राब होता है। यहाँ पर सीधा रिकॉर्ड किया और अपलोड कर दिया। वहाँ पर बड़ी समस्याएँ रहती हैं और एक जगह टिकना थोड़ा मुश्किल हो जाता है मेरे लिए, तो इस वजह से फ़िलहाल मैं वीडियो में नहीं बना पा रहा हूँ। लेकिन हाँ, ये बात सही है कि दिमाग में ये बात है और आज नहीं तो कल ये वाली मेरी आदत जो है उसको भी मैं सुधार लूँगा। ऐसा मैं मतलब अपने आप से वादा कर चुका हूँ। तो फ़िलहाल तो कहानी आज तो ऑडियो में है, धीरे धीरे मैं शुरुआत कर चुका हूँ। कल ग्रुप इन्फो मैंने वीडियो में रिकॉर्ड किया था, हो सकता है कहानी भी अच्छा, ड्रेसअप वगैरह का भी प्रॉपर ध्यान रखना पड़ता है। तो कई सारी चीज़ें हैं, मेरे ख्याल में मैम समझ गए होंगे, तो वो मुझे एक्सक्यूज़ भी दे देंगे, मैं ये मान करके चल रहा हूँ, बल्कि मैं मांग भी रहा हूँ। हालांकि उनका अपना कहना बिल्कुल सही है और अगर वे कह रहे हैं तो उनकी बात का पालन भी मेरे को करना है, लेकिन बस अभी थोड़ा सा अपने आप को तैयार नहीं कर पाया हूँ इस चीज़ के लिए। लेकिन कोशिश कर रहा हूँ कि वो गाड़ी वाला जो सेटअप था वो वापस से पहले की तरह बरकरार रहे और गाड़ी से ही मैं वीडियो बना करके अपलोड कर दूँ, तो आज नहीं तो कल हो ही जाएगा। बहरहाल इसी श्रृंखला में एक बार फिर मुझे एक कार्यक्रम में आमंत्रित किया गया व्यक्तिगत तौर पर, और इस कार्यक्रम में भी जाने का मेरा सिर्फ और सिर्फ उद्देश्य वही था कि recording club की वास्तविकता के बारे में पता लगाना। हालांकि मैं नुकसान उठा करके गया था उस कार्यक्रम में, लेकिन बावजूद इसके सिर्फ गया इसीलिए था कि देखें तो सही ज़रा कहाँ पहुँचा है recording club. और वो पूरी कहानी क्या थी, मैं क्यों गया था, मुझे किसने बुलाया था और क्यों बुलाया था, ये सब मैं आपको बताऊंगा part 247 में, बल्कि part 248 में। आज वाला तो ये आ, मेरे ख्याल में 247 है, जी हाँ। तो अब 248 लेकर के आऊँगा आपके लिए कहानी का भाग, और उसमें मैं बताऊंगा। और इन्हीं दिनों की बात ही है, लखनऊ में गया था जनवरी में, और ये फरवरी की बात है 2019 की। और वहाँ का मेरा एक पुराना ऑडियो आज ही मैंने देखा, हाथ लगा मेरे, तो मुझे याद आया यार ये कहानी तो शायद छूट गई। खैर, तो चर्चा करेंगे इस सब का भी, और अगर मैंने रिपीट कुछ कर दिया हो तो माफ़ कीजिएगा। बाकी सारी गतिविधियाँ बदस्तूर जारी हैं। मिलते हैं फिर किसी और मैसेज में। Recording club यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जो भी वीडियो आपको अच्छा लगे उसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। बहुत बहुत धन्यवाद।
Selected. 1447 40. Record. Button.